नमस्कार दोस्तों, study for all agriculture competitive exam में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम जो insecticide आपका होता है या कहेंगे कि हर्बिसाइड हो, जिसको हम weedicide भी कहते हैं, या फंजीसाइड, इनसे संबंधित जो कैलकुलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि आपका अभी जो यूपी में टेक्निकल असिस्टेंट का एग्ज़ाम हुआ था उसमें दो क्वेश्चन जो हैं पूछे गए थे, तो उन्हीं के बारे में देखेंगे कि इस वीडियो को देखने के बाद शुरू से लास्ट तक इस पूरे वीडियो को देखिए, उसके बाद आपका जो भी इससे क्वेश्चन बनते हैं, पुटअप होते हैं, कैसे हम पीपीएम को परसेंटेज में कन्वर्ट कर सकते हैं या परसेंटेज से कैसे हम पीपीएम में कन्वर्ट कर सकते हैं, ये सभी जो डाउट्स हैं वो सभी क्लियर हो जाएंगे। तो ये क्वेश्चन था, जो क्वेश्चन दो क्वेश्चन आया था उसको हमने सॉल्व किया। पहले हम बेसिक चीज़ देख लेते हैं कि क्या है। तो जैसे कि कैलकुलेशन जनरली जो इसका फार्मूला है, इसका फार्मूला आपका हो जाएगा कि अमाउंट ऑफ insecticide रिक्वायर्ड, अर्थात आपकी कोई फील्ड है उसमें कितना insecticide या कितना weedicide या कितना फंजीसाइड चाहिए किसान को। अगर हम किसान को ये मान के चलते हैं किसान को स्प्रे करना है, तो स्प्रे करने के लिए किसान को कितना weedicide या कितना कहेंगे कि insecticide चाहिए, तो उसके लिए ये फार्मूला हो जाएगा कि अमाउंट ऑफ insecticide रिक्वायर्ड, और ये केजी में हो सकता है या कहेंगे कि लीटर में हो सकता है। ये हालांकि हमने हेक्टेयर लिखा है लेकिन हेक्टेयर का कोई मतलब नहीं होता है। अब अगर हेक्टेयर वो जैसे दिया गया हेक्टेयर में दिया गया है किसमें, तो वो चीज़ें हो जाएंगी। तो amount of insecticide required KG में हो जाएगा आपका। उसके बाद टोटल स्प्रे रिक्वायर्ड। अब तीन चीज़ें हैं आपको समझनी है। पहला तो ये टोटल अमाउंट हो जाएगा insecticide का। अब टोटल स्प्रे रिक्वायर्ड, तो जैसे होता क्या है कि टोटल स्प्रे रिक्वायर्ड का मतलब ये कहा जाता है कि आपको एक हेक्टेयर में, अगर हम एग्जांपल के तौर पर मान लें कि एक हेक्टेयर खेत है और वहाँ पे आपको कार्बेंडाजिम का कहेंगे कि छिड़काव करना है, या मान लिया जाए कि मैंकोजेब का छिड़काव करना है, तो मैंकोजेब एक हेक्टेयर में छिड़काव करने के लिए कहा जाता है कि 500 से 700 लीटर पानी जो है अगर आप पोटैटो क्रॉप में लेट ब्लाइट या अर्ली ब्लाइट कंट्रोल के लिए कर रहे हैं, तो ये भी एक क्वेश्चन ये भी पुटअप हो सकता है, मैंकोजेब किसमें, तो लेट ब्लाइट या अर्ली ब्लाइट पोटैटो में। तो 500 से 600 लीटर पानी, तो अर्थात टोटल स्प्रे जो आपका रिक्वायर्ड हो गया, लिक्विड जो हो गया वो कितना हो गया, 500 लीटर। तो हम यहाँ कहेंगे कि ये 500 लीटर हो जाएगा। एंड परसेंट स्ट्रेंथ ऑफ कहेंगे कि रिक्वायर्ड सोल्यूशन, अब सोल्यूशन को हम कितना परसेंट दें, अर्थात दशमलव दो परसेंट जनरली ये कहा जाता है, दशमलव दो से दशमलव पाँच परसेंट का जो सोल्यूशन होता है, जीरो दो से दशमलव जीरो पाँच परसेंट का जो सोल्यूशन होता है वो दिया जा सकता है। तो इस तरीके से मतलब ये कहने का मतलब ये आपका जो सोल्यूशन होगा, ये जो लिक्विड बन रहा है उसका जो स्ट्रेंथ होगी कि उसमें कितना insecticide पाया जा रहा है, तो उसका रिक्वायर्ड सोल्यूशन हो जाएगा। तीसरा जो है given percent strength of insecticide. अब ये insecticide में जैसे कि आपका अगर ये कहा जाए कि क्लोरोपायरीफास, जैसे हमने यहाँ दिया है क्लोरोपायरीफास आपके पास है, तो एक लीटर क्लोरो क्लोरोपायरीफास में फोर्टी परसेंट, अर्थात अगर वो फोर्टी परसेंट ई का है, twenty percent E C, twenty five percent, ये तरीके के वो ई सी में, तो ये अगर आपका फोर्टी परसेंट ई सी का है तो अर्थात इसमें एक्टिव इंग्रेडिएंट जो है वो कितना है, एक लीटर में केवल चालीस, अर्थात कहेंगे केवल चार सौ एम एल। तो ये चीज़ें हो गई कि केवल कहेंगे कि अगर एक के जी आपका है तो इसमें चार सौ ग्राम ही जो है क्लोरोपायरीफास, अगर ये ग्रेन्यूल में एक बस समझने के लिए है, तो अगर इसमें पाया जा रहा है तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर हमें एक के जी insecticide, अर्थात कहेंगे कि एक के जी एक्टिव इंग्रेडिएंट का छिड़काव करना होगा, तो जाहिर सी बात है कि एक लीटर में आपका चालीस परसेंट अर्थात चालीस चार सौ ग्राम, तो अगर एक के जी करना है तो हमें ढाई के जी जो है क्लोरोपायरीफास देना होगा। अब अगर वो चालीस परसेंट का है तब हमें जाके एक के जी एक्टिव इंग्रेडिएंट मिलेगा। तो ये चीज़ें, बस ये तीन चीज़ें आपको समझना है। टोटल स्प्रे, अर्थात वहाँ अगर आपको दिया गया है कि हमें हमारे पास एक हज़ार लीटर पानी है जिसमें हमें घोल बना के छिड़काव करना है, तो वो आपका टोटल स्प्रे रिक्वायर्ड हो जाएगा। दूसरा क्या हो जाएगा कि स्ट्रेंथ, उस वो कितना आपका जो सोल्यूशन है वो कितने परसेंट का होगा। और तीसरा आपका insecticide का स्ट्रेंथ दिया होगा कि आपका जो insecticide है वो कितना एस एल का है, कितना एस सी का है, कितना ई सी का है, ये सभी चीज़ें दी होंगी। जैसे क्लोरोपायरीफास है फोर्टी ई सी है, मैं कहेंगे कि मैलाथियान है तो malathion fifty E C, forty E C, ten E C, जो भी हो, लिक्विड में भी मैलाथियान आता है, तो ये चीज़ें हो जाएंगी। तो ये आपका फार्मूला हो जाएगा। अब पहला क्वेश्चन हम देखेंगे कि पहले क्वेश्चन में दिया गया है कि आपका अगर एक फील्ड है, उस फील्ड में आपको क्लोरोपायरीफास का छिड़काव करना है। क्लोरोपायरीफास जनरली किसके लिए होता है, दीमक कंट्रोल के लिए। तो मान लिया जाता है कि यहाँ हम अदर इंसेक्ट के लिए कंट्रोल करने के लिए हमारे पास क्लोरोपायरीफास है और उस फील्ड में क्लोरोपायरीफास जो फोर्टी परसेंट ई सी का है उसका छिड़काव करना है। छिड़काव करने के लिए हमारे पास एक हज़ार लीटर जो है स्प्रे फ्लूइड कहेंगे कि आपके पास एक हज़ार लीटर पानी मौजूद है। अब आपका जो स्ट्रेंथ होगा, कहेंगे कि जो सोल्यूशन का स्ट्रेंथ होना चाहिए उसमें मतलब कितना परसेंट होना चाहिए, तो वो होना चाहिए आपका zero point zero five percent. तो ये तीन चीज़ें आपको मालूम हो गई। अब आपको ये निकालना है कि आपको कितने insecticide की मात्रा, कितना क्लोरोपायरीफास जो है मार्केट से ख़रीदना होगा आपको एक हेक्टेयर, अगर ये मान लिया जाए कि हमें एक हेक्टेयर में ये पूरा छिड़काव करना है, तो एक हेक्टेयर में छिड़काव करने के लिए, जबकि आपके पास क्लोरोपायरीफास जो मार्केट में उपलब्ध है वो फोर्टी सी का है, स्प्रे जो है वो एक हज़ार लीटर में आपको स्प्रे करना है, जो रिकमेंडेशन किया जाता है पर क्रॉप, कोई क्रॉप है 500 लीटर, कोई क्रॉप 700 लीटर, मैक्सिमम एक हज़ार लीटर तक स्प्रे करना है एक हेक्टेयर में। और स्ट्रेंथ जो होनी चाहिए दशमलव जीरो फाइव परसेंट, क्योंकि इस पर भी डिपेंड करता है, अगर आप ज़्यादा स्ट्रेंथ का यूज कर देंगे तो कंट्रोल जो होगा इंसेक्ट का नहीं होगा, या कहेंगे कि हार्मफुल इफेक्ट भी पड़ सकता है। तो अब इसको कंट्रोल सीधा हम फार्मूले पे रख देंगे। तो फार्मूले पे अगर हम रख दे रहे हैं तो ये आपका पहला क्या हो गया कि जो लिक्विड का सोल्यूशन का लिक्विड कितना होना चाहिए तो एक हज़ार लीटर है, और उसका स्ट्रेंथ कितना है दशमलव जीरो फाइव परसेंट है, और insecticide में कितना परसेंट कहेंगे कि एक्टिव इंग्रेडिएंट पाया जा रहा है तो चालीस परसेंट, तो ये चालीस हो जाएगा। अब इसको जब हम भाग देंगे तो कहेंगे कि ये आपका one point two five litre, अर्थात आपका जो आ रहा है one point two five litre, अर्थात अगर हमारे पास क्लोरोपायरीफास चालीस प्रतिशत ई का है तो अगर हम मार्केट से हम किसी किसान को बोल रहे हैं कि आप जो है क्लोरोपायरीफास का छिड़काव कीजिए दशमलव जीरो फाइव परसेंट का घोल बनाते हुए, और घोल में आपका एक हज़ार लीटर पानी रहेगा और क्लोरोपायरीफास जो उपलब्ध है मार्केट में वो चालीस परसेंट के हिसाब से, तो आपको मार्केट से one point two five litre जो है क्लोरोपायरीफास खरीदना पड़ेगा चालीस परसेंट ई वाला। तो ये पहला क्वेश्चन हो जाएगा। ये तो डायरेक्ट था, अगर ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है, डायरेक्ट अगर किसी किसान ने आपसे पूछ लिया कि आपको कितना insecticide ये ये चीज़ें उपलब्ध हैं और हमें कितना insecticide मार्केट से ख़रीदना है। दूसरा क्वेश्चन ये है कि आपके पास स्प्रे सोल्यूशन 500 लीटर है, अमाउंट ऑफ insecticide मालूम है कि दो लीटर, अर्थात आपके पास आपने मार्केट गए और मार्केट से आप दो केजी जो है क्लोरोपायरीफास जो है मान लेते हैं कि यहाँ मैलाथियान मान लेते हैं, हम मार्केट में गए मैलाथियान आपने 50 परसेंट ई का दो लीटर मैलाथियान खरीद लिया। अब आपके पास जो पानी उस क्रॉप में रिकमेंडेशन है कि आपकी कोई भी स्टेबल क्रॉप है कि 500 लीटर पानी का घोल बना के आपको छिड़काव करना है, तो 500 लीटर पानी का घोल का छिड़काव हो गया, आपके पास अमाउंट ऑफ insecticide दो लीटर है और स्ट्रेंथ जो है वो 50 परसेंट है। अब इसमें आपको ये लिख निकालना है कि स्ट्रेंथ अर्थात कहेंगे कि वो कितना होगा, जो सोल्यूशन का स्ट्रेंथ कितना होगा, कि वो दशमलव जीरो पाँच परसेंट होगा, दशमलव जीरो दो परसेंट होगा, दशमलव जीरो तीन परसेंट का घोल बना बनाया जाएगा। तो ये चीज़ें हो जाएंगी। अर्थात अगर आपका दशमलव दो परसेंट आता है तो कहेंगे कि आपका एक लीटर में दशमलव दो का एम एल, तो इसी तरीके से। तो अब इसको जब हम फार्मूले पे रखेंगे तो यहाँ आपका मालूम है अमाउंट ऑफ insecticide कितना है, दो लीटर है। यहाँ आपका स्प्रे कितना है सोल्यूशन 500 लीटर है। ये स्ट्रेंथ जो है वो आपको नहीं मालूम है। बाकी आपके insecticide में एक्टिव इंग्रेडिएंट कितना है वो है फिफ्टी परसेंट इसी, तो कहेंगे कि ये फिफ्टी परसेंट हो जाएगा। तो अब इसमें हम जब इसको करेंगे तो ये जो आपका कहेंगे कि रिजल्ट आ जाएगा, कहेंगे कि ये आपका पचास इंटू हंड्रेड, अर्थात जब ये दो लीटर है तो पचास इंटू हंड्रेड हो जाएगा, और इसके बाद ये हो गया सौ, सौ बटा कहेंगे कि पाँच सौ, तो ये आपका कट गया, एक बचा, दशमलव डाला और जीरो कहेंगे कि दशमलव दिया और जीरो यहाँ लाया तो दस हो गया और पाँच दूनी दस। तो कहेंगे कि आपका जो सोल्यूशन है वो दशमलव दो परसेंट का बनेगा। अगर ये पूछा जा रहा है, यही क्वेश्चन से ऐसे ही एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो अगर ये सोल्यूशन बनेगा, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो स्ट्रेंथ जो रिक्वायर्ड सोल्यूशन की होगी वो कितनी होगी, कहेंगे कि दशमलव दो परसेंट। तो ये चीज़ें हो गई, दूसरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन जनरली एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि आपको पीपीएम में, तो ये पूछ लिया जाता है कि पीपीएम पहले क्या होता है, तो पहले पीपीएम अर्थात पार्ट पर मिलियन, अर्थात इसको कहेंगे कि दस की घात छः पार्ट पर मिलियन अर्थात दस लाख। ये क्या होता है, दस लाख। तो आपका रिक्वायर्ड स्ट्रेंथ जो है, मान लेते हैं हमारे पास दशमलव जीरो दो प्रतिशत का हमने घोल बनाया हुआ है। अब उसको अगर हम ये पूछ लिया जाए, कोई ये पूछ लिया जाता है, पूछ ले कि आपके पास दशमलव जीरो दो परसेंट का सोल्यूशन का घोल है, अगर हम उसको पूछ लें कि पीपीएम में कैसे कितना है, तो आप उसको पीपीएम में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो पीपीएम में कन्वर्ट करने का सीधा सिंपल सा है कि दशमलव जीरो दो प्रतिशत है, इसका मतलब हो गया दशमलव जीरो बटा हंड्रेड, अर्थात हंड्रेड भाग में आपका दशमलव जीरो दो है, अर्थात कहेंगे कि ये आपका हो जाएगा। तो अब इसका मतलब एक पीपीएम बराबर कितना होता है, दस लाख होता है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे कि आपका दस लाख गुणे आपका जो सोल्यूशन का स्ट्रेंथ है वो दशमलव जीरो दो प्रतिशत है, दशमलव जीरो बटा हंड्रेड। तो अब ये जो आपका मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा, दो सौ पीपीएम। अर्थात अगर आपका सोल्यूशन का जो कहेंगे कि अगर आपका जो सोल्यूशन है उसमें अगर परसेंटेज जो सोल्यूशन का परसेंटेज है वो दशमलव जीरो दो प्रतिशत है, तो उसको अगर हम पीपीएम में कन्वर्ट कर रहे हैं तो मतलब दो सौ पीपीएम। अब आप ये कह सकते हैं कि हमने दो सौ पीपीएम insecticide का जो स्प्रे किया है वो कंसंट्रेशन कितना था, दो सौ पीपीएम का था। तो ये क्वेश्चन हो जाएगा। अब अगर पीपीएम से मान लिया जाता है कि अगर आपको ये पीपीएम है और पीपीएम से अगर कन्वर्ट करना हो, जैसे कि आपका मैंकोजेब था और अमाउंट ऑफ फंजीसाइड, तो अगर ये पीपीएम से मान लेते हैं कि आपके पास 500 पीपीएम है, अब पीपीएम से ये पूछ दिया जाए कि हम 500 पीपीएम का स्प्रे कर रहे हैं वो परसेंटेज में क्या होगा, तो जाहिर सी बात है स्ट्रेंथ परसेंटेज बराबर आपका पीपीएम हो जाएगा, पीपीएम पार्ट पर मिलियन अर्थात पीपीएम अपान दस लाख गुणे हंड्रेड, अर्थात यहाँ आपका 500 पीपीएम है तो 500 गुणे सौ बटा दस लाख बराबर ये आ जाएगा दशमलव जीरो फाइव परसेंट। इसका मतलब 500 पीपीएम का जो सोल्यूशन होता है वो दशमलव जीरो फाइव परसेंट का सोल्यूशन होता है। तो ये चीज़ें आपकी हो गई सवाल। एक क्वेश्चन ये है आपका कि मैंकोजेब है आपके पास फील्ड में, मान लेते हैं कि मैंकोजेब है और वो पचहत्तर प्रतिशत डब्ल्यू पी का है, वेटेबल पाउडर होता है मैंकोजेब पचहत्तर प्रतिशत का। आपके पास स्प्रे सोल्यूशन जो है वो 400 लीटर है कि 400 लीटर आपके पास पानी है छिड़कने के लिए, स्प्रे करने के लिए, और स्प्रे सोल्यूशन जो स्ट्रेंथ होगी वो दशमलव जीरो पाँच परसेंट की होगी। तो अब आपको ये निकालना है कि टोटल insecticide की मात्रा कितनी लगेगी इतने जो रसायन हैं इनको छिड़कने के लिए ये 400 लीटर पानी में अगर मान लेते हैं कि हमें एक हेक्टेयर में इन सभी को छिड़कना है तो उसके लिए हमें मार्केट से कितना मैंकोजेब जो है वो ख़रीदना पड़ेगा। उसका जो सवाल होगा ये आपका हो जाएगा 400 गुणे दशमलव जीरो फाइव अपान सेवेंटी फाइव। अब इसका आंसर क्या आएगा ये सभी आप सभी सॉल्व करके हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। इसका आंसर कितना आएगा कि मार्केट से किसान को कितना केजी जो है वो मैंकोजेब जो है वो ख़रीदना पड़ेगा। ये हो गया, तो ये पीपीएम हो गया। अब हम देखेंगे कि जो क्वेश्चन आपके टीए एग्जाम में पूछे गए थे, एक कहेंगे कि उसमें यही देखिए जो हमारा ऊपर का भी हमने बताया था, द्रव की सांद्रता अर्थात एक्टिव इंग्रेडिएंट पूछा गया था, तो उसमें दिया गया था कि छिड़काव किए जाने वाले द्रव की सांद्रता की गणना करें जब आपके पास मोनोक्रोटोफास उपलब्ध है जो कि डेढ़ लीटर है, अर्थात रसायन की मात्रा आपको पता है कि मोनोक्रोटोफास डेढ़ लीटर है और वो कितना एस सी का है, पैंतीस एस सी का है। छिड़काव के लिए आपके पास द्रव जो है वो एक हज़ार के जी है, एक हज़ार लीटर है, सॉरी, तो एक हज़ार लीटर आपके पास स्प्रे सोल्यूशन है और कहेंगे कि पैंतीस परसेंट का आपका insecticide हो गया, मोनोक्रोटोफास है, डेढ़ लीटर उपलब्ध है। अब इसमें एक चीज़ें और दे दी गई थी दो हेक्टेयर स्प्रे के लिए, तो वो हम हमसे उससे नहीं मतलब है कि दो इस, अगर हेक्टेयर में हमें स्प्रे करना है तो ये हमें एक हज़ार लीटर पानी अर्थात पर हेक्टेयर पाँच पाँच सौ लीटर, लेकिन उससे नहीं मतलब है, हमें जो टोटल insecticide निकालना है वो एक हज़ार लीटर पानी का निकालना है पैंतीस परसेंट के हिसाब से। तो अब इसमें आपका क्या हो जाएगा कि आपके पास insecticide मालूम है कि कितना केजी है, डेढ़ लीटर है। अब आपका स्प्रे सोल्यूशन कितना हो जाएगा, एक हज़ार लीटर, ये नहीं मालूम है, यही निकालना है, अपान फिफ्टी हो जाएगा, थर्टी फाइव हो जाएगा। जब इसको हम करेंगे तो one point five into thirty five upon one thousand हो जाएगा और जो आपका परसेंटेज आएगा, स्ट्रेंथ का जो परसेंटेज होता है वो दशमलव जीरो फाइव टू फाइव परसेंट। तो इसमें जो सेकंड ऑप्शन दिया गया था दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत, तो वही सही हो जाता है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो भी सही होता है, दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत, अर्थात ये दशमलव जीरो पाँच दो पाँच प्रतिशत तक आएगा। तो ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन थोड़ा सा टेक्निकली करके पूछा गया था, ये समझ लीजिए कि एक प्रकार से मैथ का क्वेश्चन था कि इसमें ये पूछा गया था कि आपका उपयोग इस्तेमाल की दर जो है, कोई भी एक सीमाजिन है, सीमाजिन, तो उसको जो है तीन के जी पर हेक्टेयर जो है उपयोग करना है। अब देखिए सीमाजिन तीन के जी पर हेक्टेयर मतलब ये क्या है, एक्टिव इंग्रेडिएंट में है, अर्थात आपका एक्टिव इंग्रेडिएंट सीमेजिन तीन के जी पर हेक्टेयर छिड़कना है और सीमेजिन में जो एक्टिव इंग्रेडिएंट पाया जा रहा है वो अस्सी प्रतिशत है। अर्थात अगर हम एक के जी सीमेजिन का उपयोग करेंगे तो केवल 800 ग्राम ही एक्टिव इंग्रेडिएंट क्या नाम का यूज होगा। तो ये चीज़ें हो गई, इसी पे ये आधारित था पहली चीज़। दूसरी चीज़, एक हेक्टेयर में आपका क्या होगा, कहेंगे कि इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार। तो कहने का मतलब ये होगा कि दस हज़ार मीटर स्क्वायर जो होता है एक हेक्टेयर बराबर कितना होगा, दस हज़ार मीटर स्क्वायर। एक चीज़ ये भी आपको यहाँ जाननी थी। तो अब इसमें पूछा गया था कि आपके पास अस्सी प्रतिशत है और दशमलव चार हेक्टेयर, अर्थात कहेंगे कि चार हज़ार आपका क्या हो जाएगा, चार हज़ार मीटर स्क्वायर जो है एरिया है उसमें कितने रसायन का छिड़काव करना होगा, कितना रसायन लगेगा। आपका सीमेजिन अस्सी परसेंट है और ये बता दिए गए तीन के जी पर हेक्टेयर के हिसाब से यूज होना है। तो अब इसमें आपका क्या होगा कि कहेंगे कि आपका ये जो insecticide है तीन के जी है, तो अगर एक के जी में आपका एक के जी में पाया जा रहा है आठ सौ ग्राम, इसलिए आपका तीन कहेंगे कि तीन के जी के लिए, तो एक के जी में कहेंगे कि 800 ग्राम, इसलिए तीन के जी के लिए तो तीन दशमलव सात पाँच के जी। अर्थात ये जो आपका टोटल सी, सीमेजिन एक्टिव इंग्रेडिएंट की बात नहीं हो रही, अब ये आपका सीमेजिन की बात हो रही है। तो सीमेजिन जो है वो आपको कितना देना है, तीन दशमलव सात पाँच के जी पर हेक्टेयर। अर्थात ये क्या है आपका तीन के जी पर हेक्टेयर, ये रसायन था और ये क्या था, एक्टिव इंग्रेडिएंट में था। अब हमारे पास सीमेजिन मौजूद है जो कि अस्सी प्रतिशत का है, तो अगर हमें एक हेक्टेयर में सीमेजिन का स्प्रे करना होगा तो हमें तीन दशमलव सात पाँच के जी सीमेजिन जो अस्सी प्रतिशत वाला है उसका यूज करना होगा। अगर यही ये पचास परसेंट कर देता तो पचास परसेंट अगर करता तो ये हमें छः के जी हो जाता, अर्थात हमें ये टोटल मात्रा कितनी के जी यूज करनी होती, छः के जी यूज करनी होती। तो ये क्लियर कट रहिएगा। तो ये चार के जी हो गया। अब यहाँ आपका एक मीटर स्क्वायर में कहेंगे कि आपका अगर तीन दशमलव सात पाँच के जी आपका लग रहा है कितने में, दस हज़ार मीटर स्क्वायर में, तो एक मीटर स्क्वायर में तीन दशमलव सात पाँच बटा ये दस हज़ार हो जाएगा। और कहेंगे कि डेढ़ के जी जो आपका ये सॉरी ये तो, तो इसलिए चार हज़ार कहेंगे, चार हज़ार मीटर स्क्वायर में कितना लगेगा, तीन दशमलव सात पाँच गुणे चार हज़ार बटा दस हज़ार बराबर आपका जो आ जाएगा कहेंगे कि आंसर वो डेढ़ के जी। अर्थात हमें डेढ़ के जी सीमेजिन जो अस्सी प्रतिशत डब्ल्यू पी का है उसको दशमलव चार हेक्टेयर में छिड़काव के लिए उपयोग में लाना होगा। अब अगर यही बात ये अस्सी प्रतिशत की जगह पचास प्रतिशत कर दिया होता तो जाहिर सी बात होता कि ये आपका जो insecticide था, कहेंगे कि ये एक्टिव इंग्रेडिएंट जो तीन यहाँ के जी पर हेक्टेयर था, लेकिन अगर जब हमें सीमेजिन की यूज करना होता अस्सी प्रतिशत का तो वो आपका जो हो जाएगा यहाँ अगर फिफ्टी परसेंट का हो जाता है तो फिफ्टी परसेंट का होने का मतलब है कि ये छः के जी हो जाएगा। आपका क्या हो जाएगा, छः के जी। तो छः के जी में आपका अगर हम छः के जी का निकालेंगे तो जाहिर सी बात है कि एक के जी में आपका इतना, तो छः के जी, तो यहाँ छः गुणे कहेंगे कि दो दशमलव चार के जी। अर्थात अगर ये फिफ्टी परसेंट का आपका सीमेजिन होता, अस्सी परसेंट डब्ल्यू पी की जगह फिफ्टी परसेंट डब्ल्यू पी का होता, तब वहाँ हमें दशमलव चार हेक्टेयर में स्प्रे करने के लिए दो दशमलव चार के जी की आवश्यकता होती, जहाँ ये हमें डेढ़ के जी की आवश्यकता हो रही है। तो इस तरीके से अब भी फ्यूचर में जैसे आपका यूपी में पीजी टीजीटी का भी एग्ज़ाम होने वाला है, उसके अलावा अदर भी जो भी Competitive Exam होंगे, मुझे उम्मीद है कि अब इससे बाहर जो है कोई क्वेश्चन नहीं आएगा और आपके सारे जो डाउट्स होंगे, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन रहे होंगे वो सभी क्लियर हो गए होंगे। अगर ये आपको वीडियो हमारा पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक दोस्तों तक इसको शेयर करें और लाइक करें, कमेंट करें। जो भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो कमेंट कीजिए, फिर से हम वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे।